Students, आज के इस वीडियो में हम समझेंगे extract जो कि हमारी hornbill बुक के chapter first the portrait of a lady से लिया गया है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब बच्चों, ये जो स्टोरी है, इस स्टोरी को आपने डिटेल में समझ लिया होगा, आपको पता होगा क्या कुछ इस स्टोरी में बताया गया है। फिर भी मैं आपको याद दिला देता हूँ, ये जो स्टोरी है ये ग्रैंड मदर के ऊपर है, यानी कि दादी माँ के ऊपर है। अब दादी माँ की डेथ हो जाती है, पूरे घर में मातम पसरा हुआ होता है, तो क्या कुछ सीन होता है जो इस extract में बताया गया है। तो चलिए सबसे पहले हम इस extract को रीड करते हैं, इसको ट्रांसलेट करते हैं, इसके बाद हम इसके क्वेश्चंस और इसके आंसर्स को भी देखेंगे। We lifted her off the bed and, as is customary, laid her on the ground and covered her with a red shroud. तो अब इसका मतलब ये, we lifted her off the bed and, हमने उसको मतलब कि दादी माँ को बेड से उठाते हैं कस्टमरी के लिए, मतलब कि रस्म रिवाज के लिए पूरी तरह से जो उनका फनरल मतलब कि अंतिम संस्कार होना था उसके लिए पूरे रस्म रिवाज से दादी माँ को बेड से उठाया जाता है, जो कि कॉप्स थी, मतलब कि डेथ हो चुकी थी, तो वो एक डेड बॉडी थी, मतलब कि लाश थी। Laid her on the ground, और उनको ज़मीन पर लिटा दिया जाता है। And covered her with a red shroud, और उनको लाल कपड़े से, रेड श्राउड से कवर कर दिया जाता है, जिसको कफन कहा जाता है। ये जो श्राउड वर्ड है इसका मतलब होता है कफन, ठीक है। तो मतलब दादी माँ को बेड से उठाकर नीचे ज़मीन पर लिटा दिया जाता है और उनको कवर कर दिया जाता है, मतलब कि कफन से उनको ढक दिया जाता है। After a few hours of morning, मतलब कि मातम के कुछ घंटे बाद। मॉर्निंग जो वर्ड आ रहा है इसका मतलब होता है मातम। ये मॉर्निंग नहीं है, सुबह वाला मॉर्निंग नहीं है, ये मॉर्निंग है। मॉर्निंग मतलब कि एम ओ के बाद यू है, मतलब होता है मातम, ठीक है। We left her alone to make arrangement for her funeral. हमने दादी माँ को अकेला छोड़ दिया और फनरल के अरेंजमेंट करने के लिए, मतलब कि उनका जो दाह संस्कार करना था उसके लिए अरेंजमेंट करने के दादी माँ को अकेला छोड़ देते हैं। In the evening we went to her room with a crude stretcher to take her to be cremated. मतलब ये है कि शाम को हम दादी माँ के रूम में जाते हैं और दादी माँ के रूम में जाकर वहाँ पर स्ट्रेचर लेकर जाते हैं, जिससे कि उनको उस स्ट्रेचर पर लिटा दिया जाए। The sun was setting and had it lit her room and veranda with a blaze of golden light. We stopped halfway in the courtyard. सूर्य अस्त हो रहा था, the sun was setting मतलब कि सूर्य डूब रहा था और उसकी जो लाइट थी, जो रोशनी थी, वो उस रूम में आ रही थी जिस रूम में दादी माँ थी। मतलब कि गोल्डन लाइट, सुनहरी रोशनी जो थी, जब जैसे कि सनसेट जो होता है तो सनसेट के टाइम जो लाइट होती है वो रोशनी दादी माँ के रूम में एंटर कर रही थी। We stop half way in the courtyard, और हम कोर्टयार्ड के आधे रास्ते पर रुकते हैं, मतलब कि आंगन में आधे रास्ते पर हम रुक जाते हैं। All over the veranda in in her room right up to where she lay dead and strip wrapped in the red shroud, कि वो जो वरांदा था वहाँ पर वो जो रूम था, रूम के राइट में यहाँ पर दादी माँ एक डेड बॉडी के रूप में पड़ी हुई थी, मतलब कि डेड बॉडी उनकी कफन से लिपटी हुई थी, जो कि रेड श्राउड जिसको कहा जाता है। Thousand of sparrows sat scattered on the floor, और थाउजेंड मतलब कि कई सौ जो चिड़ियाएँ थी, जो स्पेरोज थी, वो वहाँ पर फ्लोर पर स्केटर्ड मतलब कि बैठी हुई थी। अब वो जो पक्षी रहते हैं, जैसा कि दादी माँ उन पक्षियों को खाना खिलाया करती थी, पक्षियों के लिए ब्रेड्स डाला करती थी, तो आज भी वो जो बर्ड्स हैं, वो बहुत सारे बर्ड्स मतलब स्पेरोज हैं, वो फ्लोर पर बैठे हुए हैं। देयर वाज नो चिर्पिंग, लेकिन आज कुछ सीन चेंज है। देयर वाज नो चिर्पिंग, पक्षियों की कोई चेचाहट नहीं है, कोई चिर्पिंग नहीं है, मतलब पक्षी किसी भी तरह से चिर्पिंग नहीं कर रहे हैं, कोई चेचाहट पक्षियों की नहीं है। We felt sorry for the birds and my mother fetched some bread for them. तो हमें बहुत ज़्यादा सॉरी फील किया हमने बर्ड्स के लिए, क्योंकि उनको जो पक्षियों को खाना खिलाया करती थी, उनको जो ब्रेड डाला करती थी, वो अब नहीं रही हैं, तो इसका हमें बहुत ज़्यादा अफसोस है, खेद है। We felt sorry for the birds. My mother मतलब कि ये जो नरेटर हैं उनकी mother fetched some bread for them, और कुछ ब्रेड्स पक्षियों को डाल देती हैं। She broke it into little crumbs, तो कुछ ब्रेड्स लेकर आती हैं, उनके टुकड़े करती हैं, टुकड़े टुकड़े छोटे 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 लिटिल पीसेस करती हैं, और वो दादी माँ जिस तरह से उन पक्षियों को वो ब्रेड्स के पीसेस डाला करती थी, उसी तरह से ये ब्रेड्स के जो टुकड़े हैं पक्षियों को नरेटर की मदर डाल देती हैं। The way my grandmother used to, जिस तरह से दादी माँ पक्षियों को ब्रेड खिलाया करती थी, उसी तरह से अब यहाँ पर मदर ने पक्षियों को उन ब्रेड के टुकड़े डाल दिए, फेंक दिए उनके सामने। The sparrows took notice, the sparrows took no notice of the bread, लेकिन इस बार स्पेरोज ने कोई भी नोटिस नहीं किया, वो जो ब्रेड के पीसेस थे उनको उन्होंने नहीं खाया, उसकी तरफ बिल्कुल ध्यान नहीं दिया, उनको पूरी तरह से नेग्लेक्ट कर दिया। When we carried my grandmother's corpse off they flew away quietly, जब हम दादी माँ की डेड बॉडी को, उनकी लाश को लेकर गए, तो वो जो बर्ड्स थे वो बिल्कुल शांत से उड़ गए। दे फ्लू अवे क्वाइटली मतलब कि चुपचाप पक्षी उड़ गए, वहाँ से चल दिए sparrows. Next morning sweeper swept the bread crumbs into the dustbin. अगली सुबह क्या होता है, स्वीपर आते हैं और ब्रेड्स के जो टुकड़े पड़े हुए होते हैं उनको साफ कर देते हैं और डस्टबिन में डाल देते हैं। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से हमने extract को डिटेल में समझा। अब इसकी क्वेश्चन देखते हैं और इसके आंसर देखते हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, who was covered with a red shroud. Red shroud में कौन कवर था, मतलब कि वो जो लाल श्राउड जिसको कफन कहा जाता है, कफन में किसको ढका गया था? Grandfather, the mother, the grandmother and the poet sister. Right answer हमारा बी वाला है, द ग्रैंड मदर। राइट आंसर हमारा बी है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। तो हमारा सेकंड नंबर क्वेश्चन है, why did the birds not eat the bread crumbs? तो पक्षियों ने ब्रेड क्रम्स को क्यों नहीं खाया? देखिए, because they were not hungry, क्योंकि वे भूखे नहीं थे, ऐसा तो नहीं था भाई। Because they wanted to eat something else, वो कुछ और खाना चाहते थे, ऐसा भी नहीं है। Because they were mourning, क्योंकि वे मातम कर रहे थे। Because they had no time to eat, क्योंकि उनके पास खाने के लिए समय नहीं था, ऐसा नहीं। राइट आंसर हमारा होगा B, because they were mourning, मतलब कि वो मातम कर रहे थे, उनको भी इसका बहुत ज़्यादा गम था कि उनको जो दादी माँ खिलाया करती थी अब वो नहीं है, क्योंकि अब उनको जो ब्रेड डाला गया है वो मदर के द्वारा, मतलब कि वो पर्सन कोई और है, अब वो इंसान नहीं रहा जो बर्ड्स को ब्रेड्स डाला करता था। तो पक्षी भी इस बात को जान गए थे कि उनको खिलाने वाला वो अब नहीं रहा, इसलिए वो भी मातम कर रहे थे, गमगीन थे। राइट आंसर बी है। आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर थर्ड पे। Which word in the passage means a dead body? तो आपको पैसेज में बताना है कि डेड बॉडी का मतलब क्या है। तो राइट आंसर होगा हमारा कॉप्स, ठीक है, मतलब होता है लाश, डेड बॉडी। तो कॉप्स इसका सी राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर है, who is the author of the above passage? Passage में ऑथर कौन है? राइट आंसर होगा khushwant singh. जी हाँ, khushwant singh इसका राइट आंसर है बी वाला। क्वेश्चन नंबर फाइव को देखते हैं। The birds ate the bread crumbs, मतलब कि पक्षियों ने ब्रेड क्रम्स को खाया। Did not eat bread crumb, उनको नहीं खाया। Swept the bread crumbs into the dustbin, तो पक्षियों ने डस्टबिन में डाल दिया, पक्षी तो नहीं करेंगे। चिप्ड लाउडली, ऐसा नहीं। Did not eat bread crumbs, तो राइट आंसर हमारा होगा बी वाला, did not eat bread crumbs, तो वो जो ब्रेड के टुकड़े थे उनको पक्षियों ने नहीं खाया। तो बच्चों इस तरह से हमने इस extract के सारे क्वेश्चंस को डिटेल में समझ लिया है, साथ में हमने पहले extract को भी समझा था। आई होप आपको अब बहुत अच्छे तरीके से ये extract समझ में आ गया होगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। और हाँ, यदि आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने सभी फ्रेंड्स को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा सो दैट आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको टाइम पर मिल जाएंगे। Thanks for watching.